प्लिए और मोमोज बेचने के लिए। जब मैं अकेला होंगा मोमोज बेचने वाला तो लोगों को नया स्वाद भी मिलेगा और चाओ से खाएंगे भी सब खूब बिक्री होगी मेरी तो मोमोज वाला अगले ही दिन अपना मोमोज का स्टॉल गली के नुकर पर लगाने लगता है आओ आओ मोमोज खाओ गर्म गर्म स्वादिष्ट मोमोज दस रुपए प्लेट आओ आओ गाओं वाले ये सुनकर आपस में बात करने लगते हैं अरे ये मोमस का होता है इक कौन सी चिडिया का नाम है भाईया पता नहीं का बला है मोमस चलो भाईया दस रुपएया का बेच रहा है चल के खाए के देखते हैं रामू और किशन मोमोज वाले के पास मोमोज खाने जाते हैं आओ आओ भाईया बताओ कितनी प्लेट खाओगे भाईया पहले एक ही प्लेट मोमस देदो जरा खा के देखें कि क्या है मुमोज वाला एक प्लेट मुमोज उन दोनों को दे देता है किशन और रामू पहले मुमोज को देखते हैं फिर खाने लगते है अरे वाँ ये तो बड़ा स्वादिस्ट है भाईया और दे दो वे लोग पेट भर कर मुमोज खाते हैं और गाउ में सभी को बताते हैं मुमोज के बारे में इस तरह उसका धंधा निकल पड़ता है उसकी दिन दूनी रात चोगुनी तरक्की होने लगी उसी गाउ में हरिया नाम का एक आदमी रहता था वह बड़ा आलसी और लालची किस्म का था एक दिन वह मुमोज खाने जाता है उसने जब मुमोज वाले का काम देखा तो उसके मन में लालचा गया ये मॉमोज वाले का काम तो बड़ा सही है, पूरा गाउं इससे मॉमोज खाता है, क्यों ना इसे मार के मैं इसका धंदा करने लग जाओं, बना-बनाया काम भी मिल जाएगा और महिनत भी कम करनी पड़ेगी एक रात हरिया भेज बदल कर मोमोज वाले के घर जाता है और सोते हुए उसे चाकू मार देता है। उसका मोमोज बनाने का सारा सामान चोरी करके ले जाता है। अगले दिन हरिया मोमोज बेचने खड़ा होता है। मोमोज वाले कहा गया। अरे उसे नुकसान हो रहा था काम में इसलिए वो मुझे रात को सारा सामान बेचकर शहर चला गया। अब से मैं ही बेचओंगा मोमोज। चलो फिर देरी कैसी लगाओ मोमोज। वहीं दूसरी तरफ मोमोज वाले भूद बन जाता है। अरे ये तो मैं हूँ और मेरे पेट पे चाको मतलब मैं मर चुका हूँ भूत बहुत दुखी होता है क्योंकि सोते हुए उसे पता ही नहीं चला कि उसे किस ने मारा जिसने भी मेरे साथ धोका किया है उसे मैं जिन्दा नहीं छोड़ूंगा आखर मेरी किसी से क्या दुश्मनी थी बदला तो मैं लेके रहूंगा और सबक सिखाऊंगा भूत अपने कातल की तलाश में यहाँ वहाँ और गली-गली पूरे गाउं में भटकने लगता है इधर हरिया लालच के चलते खराब सबजियों और खराब टमाटर की चटनी बना कर मुमोज बेशने लगा यह तरीका सही है आधा माल ताजा और आधा खराब मिलाओ तो किसी को क्या पता चलेगा पैसे भी कम लगेंगे और मुनाफा ज्यादा खराब मुमोज खाकर लोगों का पेट खराब होने लगा एक दो पहर कुछ गाउं वाले बात करते हैं अरे भाई किसन पहले वाला मुमोज दुकान वाला कितने अच्छे और स्वादिश्ट मुमोज देता था और कभी तबियत भी खराब नहीं हुई हाँ भी या ये हर्या पता नहीं कैसे मुमोज देता है आए दिन तबियत खराब हो जाती है पर मन नहीं मांता इसलिए खाने चले जाते हैं इनकी बातें भूतिया मुमोज वाला सुन लेता है अच्छा तो ये सब हर्या का काम है मेरे बदले वही मोमोस बेच रहा है मतलब कि उसी ने मेरा खून किया था भूद गुस्से में आ जाता है और अपना बदला लेने के लिए सोचने लगता है वही उसे इस बात का भी दुख होता है कि उसने स्वादिस्ट मोमोस बेच कर जो नया स्वाद लोगों को दिया था वो हरिया ने खराब कर दिया लोग मोमोस के नाम से भी मना करने लग गए थे हरिया यहां मजे से अपनी जिन्दगी जी रहा था उसके लिए तो हिंग लगी न फिट करी रंग चोखाई था कमाई हो या ना हो जो आए वही सही कान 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 है सामने आ मैं वही हूँ जिसकी कमाई तू खा रहा है लालच और आलस के चलते तूने मुझे बेरहमी से मार दिया मैंने तेरा क्या भी गारा था पर अब मेरी बारी है तुझे परेशान करने की नहीं नहीं मुझे से गलती हो गई मुझे छोड़ दो भूत डराबना रूप लेकर हरिया के शरीर के अंदर खुश जाता है और उसके उपर कबजा कर लेता है अगले दिन भूतिया मुमोज वाला अपने ही स्वाद में मुमोज बनाता है और स्टॉल के बाहर फ्री मुमोज का बोर्ड लगाता है और गाउं वालों को फ्री में खिलाता है अरे वाह इतने दिनों के बाद इतने स्वादिष्ट मुमोज खाए है अरे हरिया आज तो तुने पहले मुमोज वाले जैसे मुमोज बनाये है ऐसे ही मुमोज बनाया कर सब लोग भर पेट मुमोज खाते है रात को भूत हरिया का शरीर छोड़ देता जब हरिया अपना हिसाब किताब देखता तो दुखी होता कि पैसे खत्म होते जा रहे थे और सुबह होते ही भूत हरिया पर कबजा कर लेता और फ्री में गाउवालों को मुमोज किलाता वो भी बढ़िया अरे भैया आज कल तुम्हें हरिया के अंदर बदलाओ नहीं नजर आ रहा देखो पहले कैसे वो अकड़ में बोलता था और लड़ जाता था दो दो पैसे के लिए लड़ जाता था और अब देखो फ्री में मुमोज खिला रहा है हाँ भैया बदलाओ तो है इसका जो ये नया रूप है पुराने मुमोज वाले जैसा है जैसे वो प्यार से तमीज से मुमोज बेचता था वैसे ही अब ये देने लगा है भैया कुछ तो गड़बड लगती है क्योंकि रोज रोज फ्री में मुमोज कोई नहीं खिलाएगा हरिया शुरू से ही लालची किस्म का है इसके पीछे जरूर कोई साजिश होगी इसकी हाँ भैया बात तो सही है जरूर कुछ और ही बात है जब भूतिया हरिया रात को घर जाने लगता है तो गाउवाले भी उसके पीछे पीछे चुपके से जाते है भूत जब हरिया का शरीर छोड़ता है तो गाउवाले देख लेते है अब देख तू हरिया कैसे तुझे सबक सिखाता हूं मैं इन पैसों के लिए तूने ये सब किया था ना अब ये पैसे मैं गाउओं वालों को फ्री मौमोज खिला के खत्म कर दूँगा तब तेरी सचाई पूरे गाउओं के सामने लाऊंगा और तुझे सब के सामने सजा दूँगा नहीं भूत भाई छोड़ दो मुझे मुझे जाने दो मुझसे गलती हो गई हरिया हाथ चोड़ कर भूत से माफी मागने लगता है ये सब गाउओं वाले सुन लेते हैं और भूत के सामने आ जाते हैं अब तुम चिंता नहीं करो भाई हमने सब कुछ देख लिया है और सुन भी लिया है हाँ हम जान चुके हैं कि इसने ही तुम्हे मारा है और हमसे कहा कि तुम शहर चले गए भायो मुझे माफ कर दो इतने दिनों तब मैंने तुम सब को धोके में रखा पर क्या करता मेरी मजबूरी थी तुम चिंता नहीं करो तुम्हारी मौत का बदला हम लेंगे वे सब हरिया को उसी समय पकड़ कर गाउं की पुलिस चौकी मिले जाते हैं और उसे सलाखों के पीछे डलवा देते हैं भूत या मोमोज वाले को मोक्ष मिल जाता है और वो शांती से भूत लोग चला जाता है